नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। जाप के अध्यक्ष और पूर्व सांसद पप्पू यादव की जमानत जमानत याचिका पर कल मधेपुरा कोर्ट में सुनवाई की गई, जिसके बाद उनके फैसले को सुरक्षित रख लिया गया। बता दें कि कल कोर्ट ने अपने फैसले को सुरक्षित रख लिया है और इसके बाद 30 सितंबर को कोर्ट का फैसला सबके सामने आ जाएगा। इसके साथ ही आपको बता दें कि पप्पू यादव पिछले पांच महीने से बत्तीस साल पुराने केस के मामले में Jail में बंद है। उनकी तबीयत भी लगातार बिगड़ी हुई ही रह रही है, जिसके कारण उनका डीएमसीएच में लगातार इलाज चल रहा है। बता दें कि पहले पप्पू यादव को patna के Jail में रखा गया था, पर उनकी तबीयत बिगड़ने के बाद उनका ट्रांसफर दरभंगा कर दिया गया, जिसके बाद वहां उनका लगातार इलाज चल रहा है और वहां वे कोरोना काल के समय से ही Jail में बंद है। बता दें कि पप्पू यादव की जमानत याचिका पर कल सुनवाई हुई, जिसके बाद पप्पू यादव ने अपना पक्ष रखा और उन्होंने ये बताया कि वो निर्दोष है। उन्हें तो आज पता चल रहा है कि बत्तीस साल पुराने किसी मामले में उनको फंसाया जा रहा है। लगातार पप्पू यादव के समर्थकों का बयान सामने आ रहा है। वो बार-बार कह रहे हैं कि किसी राजनीतिक साजिश के जरिए पप्पू यादव को फंसाया जा रहा है। पप्पू यादव बिल्कुल निर्दोष है। उनके बाहर आने की लगातार कवायद चल रही है उनके समर्थनों समर्थकों की तरफ से और अब जो है कोर्ट का फैसला सुरक्षित रख लिया गया है। 30 सितंबर को अब इस पर फैसला आएगा कि आगे क्या होगा, पप्पू यादव Jail में रहेंगे या फिर वो बाहर आएंगे, वो निर्दोष साबित होंगे या नहीं। बता दें कि बत्तीस साल पूर्व एक पुराने मामले में पांच महीने से Jail में बंद पूर्व सांसद पप्पू यादव की कल पेशी की गई। वहीं उनके बयान दर्ज होने के बाद शुक्रवार को कड़ी सुरक्षा के बीच पुनः डीएमसीएच उनको भेज दिया गया। इस पर 30 तारीख को फैसला सुनाया जाएगा। शुक्रवार को पप्पू यादव की पेशी के दौरान 313 का बयान निशिकांत ठाकुर की बेंच पर यह सुनवाई हुई, जिसमें पप्पू यादव ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि हम निर्दोष हैं, न्यायालय पर हमें पूर्ण भरोसा है, जो न्यायालय का फैसला होगा वही हमें मंजूर होगा। कल पप्पू यादव ने अपनी पेशी की और वहां उन्होंने खुद को निर्दोष साबित करने की कोशिश की, जिसके बाद उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई हुई और फिर उनको वापस डीएमसीएच भेज दिया गया है। अब इंतजार है 30 सितंबर का, जिस दिन फैसला सुनाया जाएगा। कोर्ट ने तब तक के लिए अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। लगातार उनके समर्थक उनके बाहर आने की राह तक रहे हैं कि कब पप्पू यादव बाहर आएंगे, लोगों की मदद करेंगे। बीते कुछ दिनों पहले पप्पू यादव ने यह ट्वीट भी किया था कि वो असमर्थ है लोगों की सहायता करने के लिए। बाहर जो स्थिति वो देख रहे हैं वो बे, बेहद भयावह है कोरोना काल को लेकर और बाढ़ को लेकर, और वो किसी की मदद नहीं कर पा रहे हैं। इस बात का उन्होंने अफसोस जताया था। अब जबकि उनकी बाहर आने की कवायद चल रही है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि अब जल्द ही वो बाहर निकलेंगे। तीस तारीख को फैसला उनके ही पक्ष में आएगा, जिसके बाद वो बाहर निकलकर सबसे मुलाकात कर सकेंगे, सबकी मदद कर सकेंगे। बता दें कि पूर्व सांसद पप्पू यादव लगातार लोगों की मदद करते हुए दिखाई देते हैं। वो बीते दिनों उन्होंने कोरोना काल में बाढ़ के दौरान कई लोगों की मदद की, आर्थिक तरीके से वो कोई कसर नहीं छोड़ते हैं गरीबों की मदद करने को लेकर। और इस बीच उनके समर्थकों का कहना है कि वो राजनीतिक नेताओं की आंखों का टीस बन गए हैं, जिसके कारण उन्होंने उस ज़बरदस्ती पप्पू यादव को फंसाया है और बत्तीस साल पुराने किसी मामले के तहत उनको जेल भेजवा दिया है। बता दें कि बीते मई में पप्पू यादव को जेल हुई थी, जिसके बाद वो पाँच महीने से जेल में लगातार बंद है, वो जेल से बाहर नहीं आए हैं। और अब 30 सितंबर का सबको इंतजार है कि पप्पू यादव के पक्ष में ये फैसला आता है या नहीं। लगातार पप्पू यादव प्रयासरत है कि वो बाहर निकलकर फिर से सबकी सेवा भाव में जुटे। उनका हमेशा कहना है कि उन्हें राजनीति से कोई मतलब नहीं है, वो हमेशा गरीबों की सेवा में जुटे रहना चाहते हैं, वो अपनी जनता की सेवा करना चाहते हैं, यही उनका परम धर्म है। अब देखना यह है कि 30 सितंबर को क्या फैसला आता है और उसके बाद ही जो फैसला आएगा वो भी हम आपको जरूर बताएंगे। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4nation में। नमस्कार।